बहुत बारी एक सवाल आता है, मुझसे बहुत लोग पूछते हैं, तो मुझे लगा ये sunny leone का जो बॉलीवुड की एक्ट्रेस हैं, उनका केस आपको समझाने के लिए भी अच्छा होगा। आप मुझसे क्या पूछते हैं कि कभी कॉन्ट्रैक्ट में सिविल और क्रिमिनल में क्या अंतर होता है, कि केस सिविल केस या क्रिमिनल केस कैसे बनता है कॉन्ट्रैक्चुअल डिस्प्यूट में। तो sunny leone का केस, और मैं बता दूंगा हाई कोर्ट ने उनको क्या किया है, इंटरेस्टिंग केस है, अगर आप देखें तो सिविल केस है कि आपने ऑर्गेनाइजर्स ने sunny leone को पैसे दिए और बोला आप आएंगी वैलेंटाइंस डे 2019 में और आप शो करेंगी, वैलेंटाइंस डे इवेंट करेंगी। अब ये देखने में एक सिविल डिस्प्यूट लगता है ना, एक कॉन्ट्रैक्ट किया कि आप काम करेंगे, मैं उसके बदले पैसे दूंगा। इस केस में अब एफआईआर दर्ज हो गई, और बहुत ऑफन होता है कि कॉन्ट्रैक्ट के अंदर से एफआईआर दर्ज हो जाती है, एटलीस्ट इंडिया में तो ये बहुत कॉमन है जो Indian लॉ को जानते हैं। तो क्या आप आए नहीं, तो सिविल केस तो ये होता कि आप नहीं आए उसकी वजह से मुझे नुकसान हुआ। इसमें कह रहे हैं 29 लाख रुपीस लेती हैं वो इवेंट का, तो नुकसान हुआ तो आप 29 लाख रुपीस मांगते हैं, प्लस आप डैमेजेस मांगते हैं, प्लस आप बोलते हैं कि मुझे कॉम्पनसेट करो। पर यहाँ पे एफआईआर दर्ज हो गई, एफआईआर दर्ज हो गई चीटिंग की, कि धोखाधड़ी की, और चीटिंग की हुई sunny leone और उसके हस्बैंड के ऊपर। और चीटिंग की कब हो जाती है कॉन्ट्रैक्चुअल केस में, ब्रॉडली बोल रहा हूँ, लॉ की बात बता रहा हूँ, जब आप ये साबित कर पाएं कि जिसने पैसे लिए उसका कभी काम करने का इंटेंशन ही नहीं था, वो सिर्फ डिसऑनेस्टली आपके पैसे लूटना चाह रहा था, सिंपल हिंदी भाषा में बोलूं तो, तो फिर आप बोलते हैं ये कॉन्ट्रैक्ट का केस नहीं है, ये चीटिंग का केस है। वो तो अंत में साबित होता है कि सिविल डिस्प्यूट है या क्रिमिनल डिस्प्यूट है, पर ऐसा केस डल गया। तो इसके against Sunny Leone high court गई। हाई कोर्ट उन्होंने एंटीसिपेटरी बेल लगाई कि उनको अरेस्ट ना किया जाए, क्योंकि जैसे आप जानते हैं चीटिंग के केस में अरेस्ट भी हो सकता है। तो हाई कोर्ट ने उनको इंटरिम प्रोटेक्शन दी है, नोटिस भी इशू कर दिया और उनको बोला गया है कि जब तक ये केस चल रहा है इंटरिम प्रोटेक्शन जो होती है आपको अरेस्ट नहीं किया जाएगा। वो फिर कोर्ट फाइनल करता है या नहीं करता है वो तो आगे डिपेंड करता है। सो, आप लोगों का ये ध्यान रखना चाहिए कब सिविल केस क्रिमिनल बन जाता है। ये आप बहुत बारी मुझसे लॉ में पूछते रहते हैं, तो मैंने कहा ये केस बहुत अच्छा केस है कि किसी परफॉर्मर ने पैसे लिए, परफॉर्म नहीं किया, वो सिविल है या क्रिमिनल है, उसके लिए जो फैक्ट्स डिपेंड करते हैं वो मैंने आपको बताया कि क्यों होता है। एनीवेज, अगर sunny leone की बात करें तो उनको कोर्ट से प्रोटेक्शन मिल गई है, पुलिस उनको अरेस्ट नहीं कर सकती। अब आगे इन्वेस्टिगेट करके जो भी होता है वो पुलिस करेगी और मैं आपको जरूर बताऊंगा।